रोज बोले जाने वाले छोटे छोटे शब्द जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। आप कुछ भी बोलते हैं, पढ़ते हैं, लिखते हैं, इनका यूज़ होता ही होता है। बट कई सारे वर्ड ऐसे हैं जिनका हिंदी मीन्स अलग होता है और इंग्लिश में सेम होते हैं। उन सभी को हम देखेंगे और एक एक करके एग्जाम्पल से भी समझेंगे। So hey friends, welcome back to my channel. पहला वर्ड है ही। ही का मतलब होता है वह, जिसका यूज हम मेल के लिए करते हैं। वह एक अच्छा आदमी है। वह एक अच्छा आदमी है, इसको बोलेंगे he is a good man. He is a good man. वह एक अच्छा आदमी है। दूसरा वर्ड है दैट. दैट का मीन्स होता है हिंदी में वह, और इसका यूज हम निर्जीव वस्तु के लिए करते हैं। वह मेरा पर्स है, वह मेरा पर्स है। That is my purse. That is my purse. वह मेरा पर्स है। अब हम दैट का यूज देखेंगे। जब सेंटेंस में कि यानी रुकने का थोड़ा सा भाव आता है तब हम दैट का यूज करते हैं। मैं कहना चाहता हूं कि तुम कैसे हो। I want to say that how are you. यहाँ पर दैट का यूज हुआ है। फॉर, फॉर जिसका हिंदी मतलब होता है लिए। यह तुम्हारे लिए है। यह तुम्हारे लिए है। This is for you. This is for you. यह तुम्हारे लिए है। अब दूसरा वर्ड है ऑन। ऑन का मतलब होता है हिंदी में पर। जब हम सेंटेंस बोलते हैं जैसे किताब मेज पर है। Book is on the table. Book is on the table. किताब मेज पर है। ऑलवेज, ऑलवेज का मतलब होता है सदैव या हमेशा। सदा या हमेशा। वह हमेशा पढ़ाई करता है। वह हमेशा पढ़ाई करता है। He always studies. He always studies. With, with का मतलब होता है साथ। मैं तुम्हारे साथ हूं। मैं तुम्हारे साथ हूं। I am with you. I am with you. मैं तुम्हारे साथ हूं। आफ्टर, आफ्टर का हिंदी मतलब होता है बाद। मैं तुम्हारे बाद हूं। मैं तुम्हारे बाद हूं। I am after you. I am after you.
फ्रॉम, फ्रॉम का मतलब होता है शे। मैं लालगंज से हूं। मैं लालगंज से हूं। I am from Lalganj. I am from Lalganj. मैं लालगंज से हूं। और दो चीजों के बीच में और का इस्तेमाल किया जाता है जब कोई चॉइस करनी हो। नमकीन या बिस्कुट, नमकीन और बिस्किट, दोनों में से एक। बट, बट का हिंदी मतलब होता है लेकिन, किंतु, परंतु। मैं यहाँ हूं लेकिन तुम कहाँ जा रहे हो। मैं यहाँ हूं लेकिन तुम कहाँ जा रहे हो। I am here but where are you going. I am here but where are you going. मैं यहाँ हूं लेकिन तुम कहाँ जा रहे हो। तो इस तरह से बट का यूज सेंटेंस में हुआ है। ईट, ईट का मतलब होता है खाना। मैं खा रहा हूं, I am eating. मैं खा रहा हूं, I am eating. ईट का मतलब होता है खाना। अगर आपको वीडियो जरा सी भी पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नॉट, नॉट का मतलब होता है नहीं। मेरे पास पैसे नहीं हैं, अक्सर हम बोलते हैं, इंग्लिश में बोलेंगे I don't have money. I don't have money. When, when का मतलब होता है कब या जब। तुम कब जाओगे, तुम कब जाओगे। When will you go, when will you go, तुम कब जाओगे। जब मैं वहां था, जब मैं वहां था, when I was there, when I was there, जब मैं वहां था। इनटू, इनटू का मतलब होता है अंदर। कमरे के अंदर आ जाओ, कमरे के अंदर आ जाओ। Come into the room, come into the room, कमरे के अंदर आ जाओ। गॉट, गॉट का मतलब होता है पाया, मिला या मिल गया। मुझे मेरी पर्स मिल गई, मुझे मेरी पर्स मिल गई, इसको बोलेंगे I got my purse, I got my purse, मुझे मेरी पर्स मिल गई। अब वर्ड है टू, टू का मतलब होता है शे। मुझसे बात करो, मुझसे बात करो, इसको हम लोग इंग्लिश में कहेंगे talk to me, talk to me, मुझसे बात करो। अगर आपको ये वीडियो जरा सी भी हेल्पफुल हो, जरा सा भी आपको कुछ भी समझ आया हो और अगर आप Practice करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको आने वाली सभी वीडियोस मिलती रहें और आप रेगुलर Practice करते रहें। Thank you दोस्तों।